Hello guys and welcome to PenTab Classes. आज की जो वीडियो है वो Class 10th की मैथ्स के ऊपर है। इसमें हम देखेंगे Quadratic Equations के बारे में। ये पार्ट वन होगा। आगे आने वाली वीडियोस में हम इसके questions डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में मैं पूरे जितने भी जितना भी सिलेबस है Class 10th का, जितने भी चीज़ें पूछी जाती हैं उस चीज़ को मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इन दो महान गणितज्ञों के बारे में जान लेते हैं। ब्रह्मगुप्त, जिन्होंने जीरो का एडिशन, सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन के बारे में एक थ्योरी दी थी। इसके बाद इन्होंने द्विघात समीकरण से रिलेटेड भी कुछ कॉन्सेप्ट्स दिए थे। फिर आए श्रीधराचार्य जी, इन्होंने एक सूत्र दिया था, यानी कि एक फॉर्मूला दिया था जिससे कि हम Quadratic Equations के रूट आसानी से फाइंड कर सकते हैं। उसके बारे में आगे देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं Quadratic Equation यानी कि द्विघात समीकरण होते क्या हैं। तो ये पॉलिनोमियल इक्वेशंस होते हैं सेकेंड डिग्री के, डिग्री टू के। इसका मतलब ये हो गया जो वेरिएबल होगा उसमें मैक्सिमम पावर टू की होगी, या फिर आप ऐसे बोल सकते हो कि सेकेंड डिग्री एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को भी हम इक्वेशन, Quadratic Equation यानी कि द्विघात समीकरण बोलते हैं। जो ए, बी और सी है ये कॉन्स्टेंट्स होते हैं, ये वेरिएबल नहीं होते हैं। जो एक्स स्क्वायर है ये वेरिएबल होते हैं, यानी कि जो एक्स का टर्म है यहाँ पे, एक्स का जो भी यूज हुआ है यहाँ पे वो वेरिएबल है, यानी कि उसी की वैल्यूज़ हमेशा चेंज होंगी। और जो ए है वो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, बी है एक्स का कोफिशिएंट है और सी जो है वो कांस्टेंट है। है तो ए बी सी तीनों कॉन्स्टेंट्स, लेकिन इसको कोफिशिएंट के रूप में जानते हैं ए और बी को। किसी भी Quadratic Equation में जो एक्स स्क्वायर यानी कि जो मैक्सिमम पावर होती है जिस वेरिएबल पे, जो कि एक्स स्क्वायर है, टू है पावर, उसका कोफिशिएंट कभी जीरो नहीं हो सकता, यानी ए की वैल्यू कभी भी जीरो नहीं होगी अगर वो Quadratic Equation है। अगर जीरो हो गई तो बी एक्स प्लस सी बचेगा, यानी कि लीनियर इक्वेशन बन जाएगा ये, यानी रैखिक समीकरण। तो द्विघात होने के लिए सबसे ज़रूरी क्या है, ए की वैल्यू कभी जीरो नहीं हो सकती। जो क्वाड्रेटिक है ये आया है लैटिन वर्ड क्वाड्रेटम से, जिसका मतलब होता है स्क्वायर। अब यहाँ पे देखते हैं जो मानक रूप होता है इक्वेशन का, द्विघात समीकरण का, वो होता है a x square plus b x plus c equals to zero. जहाँ पे जो टर्म्स जिस नाम से उसको जानते हैं वो देख लेते हैं। ए एक्स स्क्वायर को बोलते हैं क्वाड्रेटिक टर्म यानी कि द्विघात पद, बी एक्स को बोलते हैं लीनियर टर्म यानी कि रैखिक पद। क्वाड्रेटिक इसलिए बोलते हैं क्योंकि एक्स स्क्वायर का टर्म है यहाँ पे, स्क्वायर है यहाँ पे, इसलिए इसको बोलते हैं द्विघात पद। बी एक्स बोलते हैं क्योंकि एक्स की पावर वन है, इसीलिए इसको लीनियर टर्म यानी कि रैखिक पद बोलते हैं।
सी को कांस्टेंट टर्म यानी कि अचर पद बोलते हैं। ए को बोलते हैं गुणांक एक्स स्क्वायर का, यानी कि coefficient of x square. B को बोलते हैं कोफिशिएंट ऑफ एक्स। अब देखते हैं प्योर Quadratic Equation यानी कि शुद्ध द्विघात समीकरण क्या होते हैं। तो ऐसे द्विघात समीकरण जिसमें केवल एक्स स्क्वायर के टर्म्स हों और कांस्टेंट टर्म, उसको बोलेंगे प्योर Quadratic Equation. वहाँ पे लीनियर टर्म नहीं होगा। और यहाँ पे ये ध्यान दीजिएगा कि Quadratic Equation है तो यहाँ पे ए की वैल्यू ज़ीरो नहीं हो सकती, मतलब coefficient of x square can not be equals to zero. दूसरा है मिक्स्ड द्विघात समीकरण यानी कि मिश्र द्विघात समीकरण। इसमें क्या होता है कि जो हमारा मानक रूप होता है ना Quadratic Equation यानी कि द्विघात समीकरण का, उसी को बोलते हैं मिक्स्ड Quadratic Equation. मतलब यहाँ पे द्विघात पद और रैखिक पद और अचर पद तीनों होंगे, तो इसको बोलेंगे मिश्र द्विघात समीकरण, यानी कि x square plus b x plus c equals to zero, जहाँ पे ए की वैल्यू ज़ीरो नहीं हो सकती, इसको बोलेंगे मिक्स्ड Quadratic Equation. यहाँ पे मैंने इस तरह से लिखा है ताकि आप स्क्रीनशॉट ले लो, और यहाँ पे एक ही जगह पे है ताकि डिफ्रेंशिएट करने में आसानी हो। तो जल्दी जल्दी से देख लेते हैं। A x square plus b x equals to zero, जहाँ पे ए बी सी कॉन्स्टेंट्स हैं। ए को एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट बोलते हैं यानी कि, और बी को एक्स का कोफिशिएंट बोलते हैं। सी अचर पद होता है। ए की वैल्यू ज़ीरो नहीं हो सकती किसी भी Quadratic Equation के लिए, मतलब जो कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर होता है, मैक्सिमम पावर का जो कोफिशिएंट होता है, वो कभी ज़ीरो नहीं हो सकता। पहला इसमें जो टाइप है वो प्योर है, दूसरा है मिक्स्ड। प्योर में क्या होगा कि लीनियर टर्म नहीं होगा, जो एक्स का टर्म होगा केवल वो नहीं होगा। A x square plus c equals to zero होगा हमेशा, और ए की वैल्यू ज़ीरो नहीं हो सकती। मिक्स्ड में क्या होता है, जो मानक रूप होता है Quadratic Equation का, a x square plus b x plus c equals to zero, वही होता है मिक्स्ड Quadratic Equation. अब देखते हैं रूट्स क्या होते हैं Quadratic Equations के, मतलब मूल क्या होते हैं द्विघात समीकरण के। जैसा कि हमें पता है कि जो Quadratic Equation होता है वो सेकेंड डिग्री इक्वेशन होता है, मतलब जो मैक्सिमम पावर होगी वेरिएबल की वो टू होगी, और सिंगल वेरिएबल होता है, सिंगल वेरिएबल इसमें होता है यानी कि एक्स होता है। एक्स हो सकता है या फिर वाई हो सकता है या फिर कोई भी वेरिएबल हो सकता है जिसके जिसके सापेक्ष हम रूट्स फाइंड करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जितनी पावर होती है किसी वेरिएबल पे किसी इक्वेशन में, उतने ही उसके रूट्स होते हैं, यानी कि उतने ही उसके मूल होंगे उस समीकरण के। तो यहाँ पे हम द्विघात समीकरण की बात कर रहे हैं, मतलब दो घात जो डिग्री होती है उसको घात बोलते हैं, यानी कि पावर बोल सकते हैं आप। तो यहाँ पे पावर मैक्सिमम टू है, तो यहाँ पे दो रूट्स होंगे, यानी कि दो ऐसे मूल होंगे जो उस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। तो इसका सीधा सा मतलब हो गया कि x की दो वैल्यूज़ ऐसी होंगी जो उस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगी अगर x की जगह पे उस वैल्यूज़ को पुट करेंगे तो, यानी कि दो आंसर्स होंगे किसी भी द्विघात समीकरण के।
तो अगर अल्फ़ा और बीटा दो नंबर्स हैं जो कि किसी इक्वेशन, किसी द्विघात समीकरण को सेटिस्फाई करते हैं, मतलब x की वैल्यू पे अगर अल्फ़ा पुट करें या फिर बीटा पुट करें और उसकी वैल्यू ज़ीरो आए या फिर L H S equals to R H S आए, तो हम कह सकते हैं कि अल्फ़ा और बीटा इस इक्वेशन के रूट्स हैं, यानी कि मूल हैं, क्योंकि वो इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे अगर पी एक्स, अगर एक इक्वेशन हम लेते हैं A x square plus B x plus C, तो यहाँ पे P alpha equals to zero होगा और P beta equals to zero होगा। तो हम कह सकते हैं कि अल्फ़ा और बीटा पी एक्स के रूट्स हैं। अब देखते हैं मिक्स्ड Quadratic Equation को सॉल्व करने के कितने तरीके हैं। तो जो पहला तरीका है वो फैक्टराइजेशन मेथड है, यानी कि गुणनखंड विधि। दूसरा है कंप्लीटिंग द स्क्वायर, यानी पूर्ण वर्ग बनाकर। तीसरा है Quadratic Equation, यानी कि क्वाड्रेटिक फार्मूला एक्चुअली। तो इसको श्रीधराचार्य फार्मूला भी बोलते हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहले दो से अगर आप नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं तो तीसरे से तो आप किसी भी हाल में आप किसी भी तरह के Quadratic Equation को सॉल्व कर सकते हैं, यानी कि उसके रूट्स फाइंड कर सकते हैं। मतलब ये जो तीनों विधियां हैं इनसे हम रूट्स फाइंड करते हैं किसी भी द्विघात समीकरण के, यानी उसके मूल ज्ञात करते हैं। जो थर्ड वाला है इससे हम डायरेक्ट क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और आसानी से रूट्स फाइंड कर सकते हैं। तो देखते हैं पहला मेथड, यानी कि फैक्टराइजेशन मेथड। इसमें सबसे पहले क्या करते हैं, अगर समीकरण एल एच एस और आर एच एस के फॉर्म में दिया हुआ है तो सबसे पहले आप क्या करिए कि सारे टर्म्स को आप एल एच एस में लाइए, उसको जीरो से इक्वेट करिए। अब यहाँ पे हम एक एग्जाम्पल से समझेंगे। जैसा कि इक्वेशन है three x square equals to four x plus four, तो पहला स्टेप क्या है कि सारे टर्म्स को हम लेफ्ट साइड में लाएं, three x square minus four x minus four equals to zero. अब दूसरा जो स्टेप है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है यानी कि थ्री, और जो अचर पद है यानी कि कांस्टेंट टर्म जो कि है माइनस फोर, या फिर आप फोर बोल सकते हो, तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन करना है। उसके बाद उस मल्टीप्लिकेशन का फैक्टराइजेशन करना है इस तरह से कि उन फैक्टर्स को ऐड करने पे ये माइनस फोर आ जाए, यानी कि जो बीच वाली वैल्यू है बी एक्स वाली, तो बी को हमें लाना है साइन के साथ। तो आप दूसरे वाले बॉक्स में देखिए, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है थ्री और फोर को माइनस फोर को सर्कल किया हुआ है रेड कलर से। इन दोनों को आपको ऐसे मल्टीप्लाई करना है कि इनके फैक्टर्स को ऐड करने पे माइनस फोर आ जाए। तो यहाँ पे देखिए दूसरे स्टेप में थ्री इंटू माइनस फोर किया है मैंने, इक्वल्स टू माइनस ट्वेल्व।
अब इसको हमने किया है माइनस सिक्स इंटू टू, कर तो हम इसको टू इंटू सिक्स भी करते हैं, कर सकते हैं, लेकिन हम नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें चाहिए माइनस फोर, और माइनस फोर हमें कैसे मिलेगा? जो इसके सिक्स और टू के जो ये जो फैक्टर्स हैं सिक्स और टू, इनको हम ऐड जब करेंगे माइनस सिक्स और टू को, तो हमें माइनस फोर मिल सकता है, जो कि बी के इक्वल होगा, यानी कि माइनस फोर के इक्वल। तो स्टेप टू में आ जाइए अब। तो यहाँ पे अब अब हमें हमें लिखना है कि three x square minus six x plus two x, ये फैक्टर भी आप देखते रहिएगा, माइनस फोर। तो इससे हमें हमने कोई भी चेंज नहीं किया इक्वेशन में। इक्वेशन जो जो स्टार्टिंग में इक्वेशन दी है वही चीज़ है, बस इसमें हमने ऐसे लिखा है ताकि हम कॉमन ले सकें और सिंप्लीफाई कर सकें। तो अब देखिए three x square minus six x plus two x minus four. अब जो पहले दो टर्म्स हैं इसमें जो भी कॉमन है उसको हम बाहर निकालेंगे, तो थ्री एक्स कॉमन है, एक्स माइनस टू बचेगा, प्लस अगले दो टर्म्स में टू कॉमन है तो टू कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस टू बचेगा। अब इन दोनों टर्म्स में देखेंगे तो इन दोनों टर्म्स में एक्स माइनस टू कॉमन है, इसको बाहर निकालेंगे, बचेगा क्या, three x plus two equals to zero. अब ऐसी कोई भी इक्वेशन जिसमें x into y equals to zero है, तो यहाँ पे हम x भी ज़ीरो के बराबर करेंगे और y भी ज़ीरो के बराबर करेंगे। ऐसा नहीं है केवल आप x को बराबर करोगे ज़ीरो के, y को नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि इसमें ये पता नहीं है ना कौन सा ज़ीरो है, कोई तो एक होगा, लेकिन हम किसी एक को तो कर नहीं सकते, तो हमें दोनों को इक्वल करना है ज़ीरो के। तो यहाँ पे x minus two equals to zero होगा और दूसरा होगा three x plus two equals to zero. यहाँ पे x की वैल्यू क्या आई, टू, और दूसरे वाले में x की वैल्यू क्या आई, माइनस टू बाई थ्री। अब हम इसको टैली करेंगे, मतलब कि जो भी आंसर हमने अभी अभी निकाला है वो देखेंगे कि वो सही है या नहीं। तो जैसा कि हमें पता है कि जो roots होते हैं वो इक्वेशन को सेटिस्फाई करते हैं, मतलब जो भी वेरिएबल होते हैं उस वेरिएबल की जगह पे अगर उस वैल्यू को अगर हम पुट करेंगे तो L H S equals to R H S आना चाहिए, तभी हम ये बता पाएंगे कि ये वैल्यू जो हमने फाइंड करी है यानी कि roots, ये इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं या फिर इक्वेशन के ही roots हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने x की वैल्यू पुट करी टू, यहाँ पे हमने क्या मिला ट्वेल्व इक्वल्स टू ट्वेल्व, मतलब कि L H S equals to R H S, यानी कि ये सेटिस्फाई कर रहा है। फिर हम पुट करेंगे x की value minus two by three, फिर हमारे पास आएगा four by three equals to four by three, यानी कि ये भी सेटिस्फाई कर रहा है। तो हम ये कह सकते हैं कि टू और minus two by three, three x square equals to four x plus four के ही roots हैं और ये इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं।
दूसरा एग्जाम्पल देखेंगे, five x square minus eleven x equals to minus two. तो सबसे पहले हम इसको एल एच एस में लाएंगे, मतलब लेफ्ट साइड में लाएंगे। तो five x x square minus eleven x plus two equals to zero. अब यहाँ पे जो हमने पहले किया कि एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है यानी कि फाइव और जो अचर पद है यानी कि कांस्टेंट टर्म टू, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे और मल्टीप्लाई करने के बाद इनका फैक्टराइजेशन करेंगे और उन फैक्टर्स को ऐसे जोड़ेंगे कि माइनस इलेवन आ जाए, ठीक। तो यहाँ पे देखिए फाइव इंटू टू किया इक्वल्स टू टेन आया, तो टेन को कैसे मल्टीप्लाई करोगे कि उसके फैक्टर्स को जोड़ने पे इलेवन आ जाए यानी कि माइनस इलेवन आ जाए। दोनों तरह से आप कर सकते हो, मैं बताऊंगा आगे। यहाँ पे देखिए टेन को हम क्या लिख सकते हैं, टेन इंटू वन या फिर minus ten into minus one. इससे क्या होगा, इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो माइनस इलेवन आ जाए आ जाएगा, जो कि हमें चाहिए यहाँ पे, मतलब बी के जगह पे हमें माइनस इलेवन चाहिए। यहाँ पे उस फैक्टर्स को हम यहाँ पे लिखेंगे एक्स के टर्म्स में, five x square minus ten x minus one x plus two equals to zero, step two. अब इन पहले दो टर्म्स में फाइव एक्स कॉमन है, फाइव एक्स कॉमन लिया तो एक्स माइनस टू बचा। फिर अगले जो दो टर्म है minus one x plus two, इसमें क्या कॉमन है, वन कॉमन है, कुछ भी नहीं कॉमन है तो वन कॉमन है। तो माइनस वन अगर कॉमन लिया, माइनस वन लेंगे कॉमन क्योंकि हमें एक्स माइनस टू बाहर करना है। तो यहाँ पे माइनस वन कॉमन लिया तो एक्स माइनस टू आ गया। अब इन दोनों टर्म्स में हमारे पास एक्स माइनस टू कॉमन है, एक्स माइनस टू कॉमन लिया तो फाइव एक्स माइनस वन ये एक आ जाएगा और दूसरा आएगा एक्स माइनस टू। तो अभी अभी जो मैंने बताया x y equals to zero, इसका मतलब है एक्स भी जीरो के बराबर है, वाई भी जीरो के बराबर है। तो हम बोल सकते हैं कि x minus two equals to zero होगा और फाइव एक्स माइनस वन भी इक्वल्स टू जीरो होगा। यहाँ से हमारे पास आ जाएगा एक्स की वैल्यू टू और वन बाई फाइव। अब इसको हम टैली कर लेंगे। सबसे पहले हमने पुट किया एक्स की वैल्यू टू, तो यहाँ पे हमारे हमें जीरो आ गया। स्टेप वन में जो इक्वेशन है इसमें हम पुट कर रहे हैं, आप क्वेश्चन में भी कर सकते हैं और स्टेप वन में भी कर सकते हैं, मतलब कहीं भी आप करोगे एक्स की वैल्यू पुट तो वो सेम ही आएगा, L H S R H S के सेम आएगा अगर वो रूट है तो। तो यहाँ पे जीरो आ गया, दूसरे में भी जीरो आ गया, मतलब कि ये रूट्स हैं इसके, ये दोनों सेटिस्फाई कर रहे हैं। अब देखते हैं दूसरा मेथड यानी कि कंप्लीटिंग द स्क्वायर, पूर्ण वर्ग बनाकर सॉल्व करते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा ए प्लस बी का जो होल स्क्वायर होता है ये फॉर्मूला वहाँ पे यूज होगा बहुत ही ज़्यादा। तो इसी इसी फॉर्मेट में हम बेसिकली बनाते हैं ताकि चीज़ों को आसानी से हम सॉल्व कर सकें। तो चलिए देखते हैं। पहला एग्जाम्पल है x square plus four x plus three equals to zero.
यहाँ पे अब इस फॉर्मूले को ध्यान रखिएगा, दूसरे वाले बॉक्स में जो ब्लू कलर का बॉक्स है, ए प्लस बी का whole square equals to A square plus B square plus two A B. यहाँ पे जो एक्स स्क्वायर है, अगर आप इसको ए स्क्वायर मानो तो एक्स की वैल्यू क्या हो गई, ए। अब हमें फाइंड क्या करना है, B square plus two A B, ये चीज़ ध्यान रखना आप। तो फोर एक्स जो कि टू ए बी के फॉर्म में है, इसको इस फॉर्मेट में लाएंगे, टू ए बी के फॉर्मेट में। तो फोर एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, four x equals to two into two x या फिर टू इंटू एक्स इंटू टू। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू ए है, तो हमें चाहिए क्या, टू ए बी। यहाँ पे देखिए टू एक्स इंटू टू यानी कि टू ए बी, तो बी क्या हो गया, टू हो गया। जो रेड में टू लिखा है वो बी है, तो बी स्क्वायर क्या हो जाएगा, फोर होगा, जबकि हमारे पास इक्वेशन में क्या है, थ्री। यानी कि या तो हम लेफ़्ट साइड में एक जोड़ दें और एक घटा दें, या फिर लेफ़्ट साइड में एक जोड़ दें और राइट साइड में यानी कि जीरो के साइड में एक जोड़ दें, दोनों साइड में एक एक जोड़ दें। तो हमने यही किया है, x square plus four x plus three plus one equals to zero plus one, दोनों साइड में एक एक जोड़ दिया, तो हमारे पास क्या आया, x square plus four x plus four equals to zero. अब यहाँ पे देखिए अगले स्टेप में x square plus two x two plus two का होल स्क्वायर इक्वल्स टू वन, यानी कि एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर। यहाँ पे देखिए x square plus two a b मतलब a square plus two a b plus b square, इस फॉर्मेट में आ गया। तो हम लिख सकते हैं इसको एक्स प्लस टू का whole square equals to one. फिर क्या करेंगे, एक्स इस एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर माइनस वन को इधर लाएंगे और माइनस वन को आप वन को आप वन स्क्वायर लिखो या फिर वन लिखो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो वन स्क्वायर लिख दिया। और जैसा कि हमें एक फॉर्मूला पता होना चाहिए, a square minus b square equals to होता है a minus b into a plus b. इसी फॉर्मूले का यहाँ पे यूज करेंगे। तो एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, इसको ए स्क्वायर लिया, माइनस वन स्क्वायर को लिया हमने बी स्क्वायर। तो a square minus b square का फॉर्मूला लगाएंगे तो x plus two minus one यानी कि a minus b into x plus two plus one यानी कि a plus b equals to zero. अब यहाँ पे वही वाला रूल अप्लाई करेंगे, एक्स इंटू वाई अगर इक्वल्स टू जीरो है तो वहाँ पे एक्स भी जीरो के बराबर होगा और वाई भी जीरो के बराबर होगा। तो हम कह सकते हैं एक्स की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन और माइनस थ्री। अब देखते हैं हमारा तीसरा मेथड यानी कि क्वाड्रेटिक फार्मूला या फिर श्रीधराचार्य फार्मूला। इसका यूज करके हम रूट्स फाइंड करेंगे। इसको डिस्क्रिमिनेंट मेथड भी बोलते हैं।
तो जो मिक्स्ड इक्वेशन है हमारी, mixed quadratic equation a x square plus b x plus c equals to zero, जहाँ पे ए प्लस ए, ए बी और सी कॉन्स्टेंट्स हैं और ए की वैल्यू ज़ीरो नहीं हो सकती। तो x equals to minus b plus minus root b square minus four a c upon two a, इस फॉर्मूले का यूज़ करते हुए हम दो रूट्स फाइंड करेंगे अपने द्विघात समीकरण का। तो चलिए देखते हैं इसके बारे में। तो जो हमारा फॉर्मूला होता है minus b plus minus root b square minus four a c upon two a, इसमें दो वैल्यूज़ हैं, एक माइनस बी प्लस लेंगे और एक माइनस बी माइनस लेंगे। जो प्लस माइनस का यूज़ हुआ है ये एक एक बार हम लेंगे। Minus b plus root b square minus four a c upon two a और दूसरा है minus b minus root b square minus four a c upon two a. जो डिस्क्रिमिनेंट होता है इसको हम बोलते हैं विविक्तिकर। इसकी वैल्यू होती है b square minus four a c, यानी कि रूट के अंदर जो भी वैल्यू है ना इसको विविक्तिकर बोलते हैं। इसको डी सी, कैपिटल डी से डिनोट करते हैं। इस पे भी क्वेश्चंस आते हैं और यही डिसाइड करता है कि जो रूट्स हमें मिलेंगे वो वास्तविक हैं या फिर नहीं। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पे नेचर ऑफ रूट्स देख लेते हैं, मतलब किस तरह के रूट्स हम प्राप्त करेंगे इस फॉर्मूले का यूज करते हुए। इस फॉर्मूले की यही खासियत है कि आप किसी भी तरह के रूट्स को फाइंड कर सकते हैं। अगर आप किसी भी मेथड से नहीं कर सकते तो इस मेथड से आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सी वन देखिए, यानी कि केस वन, जब b square minus four a c zero से बड़ा होगा यानी कि पॉजिटिव होगा। इसका मतलब ये है कि जो विविक्तिकर है अगर वो पॉजिटिव है तो रूट्स कैसे होंगे, डिस्टिंक्ट और रियल, यानी कि अलग-अलग होंगे और वास्तविक होंगे। इसके दो केसेस हैं, इसके अंदर दो केसेस हैं। अगर b square minus four a c की वैल्यू ज़ीरो से बड़ी है यानी कि पॉजिटिव है, और अगर वो कंप्लीट स्क्वायर बनाती है तो जो रूट्स होंगे वो रियल होंगे, रियल तो होंगे ही होंगे, रैशनल होंगे और डिस्टिंक्ट होंगे। अब रैशनल और डिस्टिंक्ट जानने के लिए आप जो वीडियो है रैशनल के ऊपर, रैशनल नंबर्स यानी कि रियल नंबर्स के ऊपर, वो वीडियो आप रेफ़र कर सकते हैं। अगर b square minus four a c की वैल्यू ज़ीरो से बड़ी है यानी कि पॉजिटिव है और कंप्लीट स्क्वायर ये नहीं बनाती है, मतलब रूट से बाहर अगर ये नहीं निकल पाती है, तो रूट्स कैसे होंगे, रियल तो होंगे ही होंगे, इर्रैशनल होंगे और डिस्टिंक्ट होंगे। मतलब ये जो दो क्वालिटीज़ हैं ना रूट्स की, डिस्टिंक्ट और रियल, ये दोनों तो हमेशा ही होंगे, लेकिन रैशनल और इर्रैशनल होने के लिए ये डिपेंड करेगा कि b square minus four a c यानी कि जो विविक्तिकर है वो रूट से बाहर निकल सकता है या नहीं। अब दूसरा केस देखते हैं, अगर b square minus four a c की वैल्यू ज़ीरो हो जाए, मतलब रूट के अंदर की वैल्यू ज़ीरो हो जाए, तो क्या होगा, दोनों रूट्स इक्वल होंगे। आप फॉर्मूले में देखिए, अगर b square minus four a c zero हो जाए तो केवल बचेगा क्या हमारे पास, minus b by two a, यानी कि दोनों जो रूट्स होंगे वो सेम हो जाएंगे और वो इक्वल होंगे minus b by two a के। तीसरा जो केस है वो है b square minus four a c अगर जीरो से छोटा हो गया। जीरो से छोटा का मतलब क्या है, नेगेटिव से मतलब है। जीरो से छोटा, जीरो से अगर दाएं साइड आएंगे आप नंबर सिस्टम पे, नंबर लाइन पे, तो आपको नेगेटिव वैल्यू, नेगेटिव वैल्यूज़ मिलेंगी। तो इसका मतलब क्या हो गया, जीरो से अगर छोटा है तो मतलब b square minus four a c की वैल्यू नेगेटिव है। अगर ये हो गया तो वो रूट्स जो होंगे हमें जो मिलेंगे वो रियल नहीं होंगे, क्या होंगे, कॉम्प्लेक्स रूट्स होंगे। अब इसको हम देख लेते हैं एक एग्जाम्पल के through. Three x square minus four x minus four equals to zero, ये हमारा इक्वेशन है। अब हमें सबसे पहले ये निकालना है कि ए की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू और सी की वैल्यू। तो जो हमारा मानक द्विघात समीकरण होता है यानी कि a x square plus b x plus c equals to zero, उसी से हम इसको कंपेयर करेंगे और ए बी सी की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो उससे कंपेयर करने के बाद हमें मिला ए की वैल्यू थ्री, बी की वैल्यू माइनस फोर, सी की वैल्यू माइनस फोर। अब इस इन वैल्यूज़ को इस फॉर्मूले में पुट करेंगे तो माइनस बी की value minus four, b square minus four a c, इसको बहुत ही ध्यान से पुट करिएगा जब भी साइन डिफरेंट हो, उस चीज़ में गलती होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो यहाँ पे पुट करने के बाद हमारे पास क्या आया, four minus into minus plus हो जाएगा, तो four plus minus root minus four का whole square minus four into minus four minus into minus plus, तो फोर सिक्सटीन हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए minus four into three into minus four, तो minus into minus again plus हो जाएगा, तो यहाँ पे फोर्टी एट आ गया। X equals to four plus minus root sixty four, sixty four यानी कि एट इंटू एट बाहर आ जाएगा eight, x equals to four plus minus eight upon six. अब इसको सॉल्व करेंगे तो x की वैल्यू आएगी टू और दूसरी माइनस टू बाई थ्री। इसको टैली कर सकते हैं वापस कैसे, जो इक्वेशन है हमारा उसी में x की वैल्यू बारी बारी से पुट करेंगे। अगर L H S R H S के इक्वल आता है तो ये ये वैल्यूज़ हमारी सेटिस्फाई कर रही हैं, यानी कि ये सही वैल्यूज़ हैं। अब देख लेते हैं, ये एक शॉर्ट में बनाया है ताकि आप स्क्रीनशॉट ले लो। एक छोटा सा स्लाइड है जिसकी जिसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो क्योंकि इससे questions आते हैं बहुत ही ज़्यादा। जो विविक्तिकर होता है यानी कि डिस्क्रिमिनेंट होता है, जो d b square minus four a c, अगर वो पॉजिटिव है और कंप्लीट स्क्वायर है तो रूट हमारा कैसे होंगे, रूट्स वो रैश रियल तो होंगे ही होंगे, रियल हर केस में होंगे। जब भी डी की वैल्यू पॉजिटिव होगी तो मतलब रियल होंगे रूट्स, रैशनल होंगे अगर कंप्लीट स्क्वायर बना रहे तो डिस्टिंक्ट तो होंगे ही होंगे। अगर डी की वैल्यू पॉजिटिव है लेकिन कंप्लीट स्क्वायर नहीं है, मतलब रूट के अंदर ही रह जा रही है, रूट से बाहर नहीं निकल सकती, तो डिफरेंस क्या आएगा, इर्रैशनल होगा यानी अपरिमेय होगा।
परिमेय और अपरिमेय के बारे में जानने के लिए, ज़्यादा जानकारी के लिए आप एक वीडियो है रियल नंबर्स पे जो कि प्लेलिस्ट में पड़ी है, आप उसको रेफ़र कर सकते हैं, उससे बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपको, इसको समझने में आसानी होगी आपको। अगर d की वैल्यू ज़ीरो से छोटी यानी कि नेगेटिव है तो वो काल्पनिक रूट्स होंगे, यानी कि इमेजिनरी। D की वैल्यू अगर ज़ीरो है तो दोनों रूट्स सेम होंगे और वो माइनस बी बाई टू के बराबर होंगे, मतलब दोनों रूट्स की वैल्यू होगी minus b by two a. अब कुछ questions मैंने दिए हैं, उनको आप सॉल्व कर सकते हैं और उनके आंसर्स आप comment section में दे सकते हैं। जो पहला क्वेश्चन है, आपको रूट फाइंड करना है x square minus two x plus one का इक्वल्स टू ज़ीरो का, इसका रूट फाइंड करना है। और प्योर Quadratic Equation कैसे होते हैं, एक प्योर Quadratic Equation का एग्जाम्पल आपको comment section में देना है। उसके बाद है x की वैल्यू फाइंड करनी है आपको। ये जो इक्वेशन है ये द्विघात इक्वेशन ही है, आप इसको थोड़ा सॉल्व करोगे कॉमन लेके तो ये द्विघात समीकरण ही आपको मिलेगा। तो यहाँ से आप x की वैल्यू फाइंड कर सकते हो। जो रूट्स होंगे वो आपको फाइंड करने हैं, यानी कि दो रूट्स होंगे, वो आपको comment section में लिखना है। So thank you so much guys, और अगर ये लेक्चर आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करिए, Share करिए और इस चैनल को Subscribe करिए। Thank you so much guys.